जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। NewsClick पर मेरे साथ।
बोल कि लब आजाद है तेरे।
नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं अभिसार शर्मा। आज का दिन दोस्तों बहुत बड़ा दिन है क्योंकि 21 साल की दिशा रवि को दिल्ली की एक अदालत ने बेल दे दी है। एक एक लाख रुपए की दो श्योरिटीज पर बेल दे दी गई है और यह बेल उन्हें मिली है जज धर्मेंद्र राणा के कोर्ट में। आज का दिन दोस्तों जश्न का दिन है और मैं आपको बतलाना चाहता हूं क्यों, मगर उससे पहले मैं चाहूंगा कि आप कुछ चेहरों पर गौर करें। पहला चेहरा हरियाणा के होम मिनिस्टर अनिल विज, दूसरा चेहरा बेंगलुरु से भारतीय जनता पार्टी सांसद पी सी मोहन। ये दो चेहरे मैं आपको क्यों दिखला रहा हूं दोस्तों, क्योंकि इनमें से एक अनिल विज ने यह कहा था कि दिशा रवि जैसे युवाओं का समूल नाश हो, यानी कि खत्म कर देने की धमकी कोई और नहीं बल्कि हरियाणा के होम मिनिस्टर दे रहे थे। जहां तक पीसी मोहन साहब का सवाल है, ये वो शख्स हैं जिन्होंने दिशा रवि की तुलना एक आतंकवादी अजमल आमिर कसाब से की थी। आप समझ सकते हैं दोस्तों कि दिशा रवि का मुकाबला किस तरह के प्रचार तंत्र के साथ था। और आप जानते हैं जब यह पूरी सुनवाई हो रही थी तो केंद्र सरकार, ये कहा, कहा जा सकता है सरकार के नुमाइंदे बहुत ही वाहियात और अजीबोगरीब तर्क रख रहे थे। वो इस तरह के तर्क रख रहे थे कि देश का नाम बदनाम किया जा रहा है। वो इस तरह के तर्क रख रहे थे कि दिशा रवि जो हैं उन्होंने टूल किट में परिवर्तन किया। वो ये भी कह रहे थे कि दिशा रवि के संपर्क अंतर्राष्ट्रीय तौर पर लोगों के साथ थे। ये तमाम जो तर्क है ना दोस्तों, और जिस तरह से बीजेपी का प्रचार तंत्र दिशा रवि को बदनाम करने में लगा हुआ था, उससे सिर्फ और सिर्फ देश की बदनामी हो रही थी और कुछ और नहीं। क्योंकि मैं आपको बतलाना चाहता हूं कि 26 जनवरी को हिंसा हुई थी, मगर दिशा रवि का उस हिंसा के साथ कोई नाता नहीं था और किसी तरह का कोई लिंक नहीं था। नंबर एक। नंबर दो, अंतर्राष्ट्रीय तौर पर इनके लिंक्स थे, जैसा कि बीजेपी सरकार ने अपनी दलील में अदालत के अंदर कही थी। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कौन लिंक था? अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह लिंक थी ग्रेटा थनबर्ग, 18 साल की जलवायु परिवर्तन एक्टिविस्ट। जी हां, जो एक नहीं शायद कि दो दो बार नोबेल प्राइज के लिए जो है मनोनीत रही हैं। एक 18 साल की जलवायु परिवर्तन की एक्टिविस्ट जिसकी वाहवाही दुनिया में होती है, उससे हमारा जो प्रचार तंत्र है वो एक खालिस्तानी आतंकवादी बता रहा था। आज मैं इनसे सवाल पूछना चाहता हूं कि तुम अपनी सियासत के लिए देश की जगहसाई कितना कराओगे, बताओ कितनी तुम जगहसाई कराओगे?
और यह तक कहना कि वो विरोध प्रदर्शन कर रहे थे और यह विरोध प्रदर्शन देश के खिलाफ है, देश इतना कमजोर नहीं है। मैं ये समझ नहीं पा रहा हूं कि 2014 से तुम लोग देश को इतना कमजोर क्यों मान रहे हो कि कुछ लोग विरोध प्रदर्शन कर देंगे या एक टूल किट में किसी तरह का कोई संशोधन कर देगा या जलवायु परिवर्तन एक्टिविस्ट ग्रेटा थनबर्ग से संपर्क साध लेगा तो उससे देश बिखर जाएगा, उससे देश कमजोर पड़ जाएगा। और सबसे दुख की बात यह थी दोस्तों, इस दौरान जब दिशा रवि जो हैं वो कारावास में थी, उस दौरान उनके खिलाफ जो घटिया प्रोपेगेंडा, मैं कार्यक्रम की शुरुआत में आपको बता चुका हूं, एक मंत्री और एक सांसद किस तरह से उन्हें बदनाम कर रहा था। अब मैं आपको बतलाना चाहता हूं दोस्तों, जिस दिन इन्हें पेश किया गया था, पत्रकार उन्हें किस तरह के ताने दे रहे थे कि आप रो क्यों रही हैं। इससे ज्यादा संवेदनहीन सवाल कुछ नहीं हो सकता था। उस वक्त का वीडियो देखिए।
दिशा कुछ कहना चाहेंगी? दिशा?
अरे विजुअल बना दो, विजुअल, विजुअल।
अरे यार
हटो।
दिशा आप कुछ कहना चाहेंगी?
दिशा कुछ आप कहें।
देखा आपने? और मैंने उस वक्त भी कहा था कि मुझे इस बात में थोड़ा सा भी शक नहीं है, थोड़ा सा भी डाउट नहीं है कि दिशा रवि को आज नहीं तो कल बेल मिल जाएगी। तब आप में से कुछ भक्तों ने हमारे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमारे बारे में आप शब्द कहे थे। मैं ये बात इसलिए कह रहा था कि हमारा युवा अगर अपनी आवाज बुलंद करेगा तो उससे देश बदनाम नहीं होगा, उससे देश मजबूत होगा, उससे यह संदेश जाएगा कि इस देश के अंदर अलग-अलग विचारधाराओं के लोग हैं, सरकार से सवाल किया जा सकता है। मगर यहां पर यह बतलाने का प्रयास किया जा रहा है, मानो हमारा युवा अगर अपने मन की बात कहे तो वो बहुत बड़ा गुनाह हो जाएगा। ऐसा लगता है कि मन के बात करने का अधिकार इस दुनिया में, इस देश में सिर्फ एक शख्स को है। सबसे दुख की बात यह है दोस्तों कि तमाम न्यूज चैनल्स ने दिशा रवि के खिलाफ एक गंदा और घटिया प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया था। मैं वो तमाम आपके सामने तस्वीरें पेश कर सकता हूं, आज नहीं करूंगा क्योंकि आज दिशा रवि के लिए एक बहुत अच्छा दिन है। मैं एक आपको और बात बताना चाहता हूं। आप जानते हैं, मैं उसी वक्त समझ गया था कि सरकार के पास दिशा रवि के खिलाफ कोई प्रमाण नहीं है, जब इनका प्रचार तंत्र यह प्रचार करने लग गया था कि दिशा रवि का पूरा नाम है दिशा रवि जोसेफ, यानी कि उसको ईसाई बनाने का ये लोग प्रयास कर रहे थे। हालांकि अगर वो ईसाई भी होती तो उसे इस सरकार के कृषि कानून के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करने का पूरा अधिकार है।
उसी वक्त इन्होंने ऐसा कर दिया था। हालाँकि दिशा रवि के मां-बाप जो हैं वो दोनों लिंगायत समुदाय से आते हैं। लिंगायत समुदाय जो कि कर्नाटक का एक बहुत ही प्रभावशाली समुदाय है। आज मैं आपसे एक और सवाल पूछता हूँ दोस्तों, पीसी मोहन और अनिल विज, एक सांसद एक गृह मंत्री, इन दोनों ने दिशा रवि के खिलाफ एक, एक वहशी भीड़ को खड़ा किया है, क्योंकि एक ने जान से मारने की धमकी दी है, खत्म करने की बात कही है, और दूसरा जिसने उनकी तुलना आज अजमल आमिर कसाब से की है। आज मैं सवाल करना चाहता हूँ, क्या ये दो लोग दिशा रवि से माफी मांगेंगे? और अगर माफी मांगेंगे तो मांगेंगे। दूसरा सवाल मेरा ये कि क्या मोदी सरकार या भारतीय जनता पार्टी इन दोनों पर कार्रवाई करेगी, नहीं करेगी? दिशा रवि तो 21 साल की थी, मैं नहीं भूला हूँ। 8 साल के एक मासूम का रेप हुआ था कठुआ में, तब इनके मंत्री इन्होंने बलात्कारियों के पक्ष में रैली निकाली थी। मैं नहीं भूला हूँ कि बेटी का सम्मान किस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने किया था, जब रातों रात तुमने हाथरस की गुड़िया का शव जला दिया था और उसके मां-बाप बिलखते रहे थे कि अरे कम से कम हमें अपनी बेटी को हल्दी तो लगाने दो। मैं नहीं भूला हूँ कि कुलदीप सिंह सेंगर, जिन्हें आपने पार्टी से निकालने में 2 साल लगा दिए और तब तक उस आदमी ने जिस लड़की के साथ उसने बलात्कार किया था उसके पूरे परिवार को बर्बाद कर दिया। हकीकत यह है कि तुम्हारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो स्लोगन है वो एक ढकोसला है, वो एक ढोंग है। दिशा, 21 साल की दिशा बाहर आ गई हैं, बेल पर रिहा हो गई हैं, बहुत खुशकिस्मत हैं। मगर अगर मैं उनकी तुलना उन लड़कियों से करूँ, 8 साल की उस रेप विक्टिम से, या हाथरस की उस गुड़िया से, या उन तमाम लड़कियों से जिसको लेकर भारतीय जनता पार्टी ने बहुत ही संवेदनहीन रवैया अख्तियार किया था, तो मुझे लगता है कि दिशा तुम तो बहुत खुशकिस्मत हो। मगर आज इस कार्यक्रम के जरिए मैं एक संवाद बीजेपी के प्रचार तंत्र से भी करना चाहता हूँ, मैं भारतीय जनता पार्टी के थिंक टैंक से भी करना चाहता हूँ। यह संवाद मैं आरएसएस से भी करना चाहता हूँ, क्योंकि देखिए विचारधारा के स्तर पर आज जो भी हो रहा है कहीं ना कहीं आरएसएस की सहमति है। आपको यह बात समझना होगा कि देखिए जब तक आप हमारे युवाओं को टारगेट करेंगे, हमारे किसानों को टारगेट करेंगे, उन पत्रकारों को टारगेट करेंगे जो आपके कामकाज करने के तरीके पे सवाल उठाते हैं, यह मत सोचिए कि उन्हें रौंद कर, उन्हें दबाकर आप इतिहास में अपना नाम दर्ज कर लेंगे। अरे आपको बस थोड़ा पीछे मुड़ के देखना है।
इस दुनिया का इतिहास भरा पड़ा है ऐसे लोगों से जिन्होंने लोगों की उम्मीदों को, आकांक्षाओं को रौंदा, बड़ी तादाद में, लाखों की तादाद में लोगों को खत्म कर दिया, मगर इतिहास हमेशा उन्हें एक खलनायक के तौर पर याद रखता है और उनका अंत भी कोई बहुत सुखद नहीं होता है। आज मैं इन तीनों संस्थाओं से, प्रचार तंत्र, बीजेपी सरकार और आरएसएस से हाथ जोड़ के प्रार्थना करना चाहता हूं, ये बच्चे तुम्हारे अपने बच्चे हैं। जो पत्रकार आज को तुमसे सवाल करते हैं, 2014 से पहले वही पत्रकार यूपीए से सवाल करते थे। इसकी ढेरों मिसालें हैं, मैं कम से कम अपनी बात तो कर ही सकता हूं। दिशा रवि खलनायक नहीं है। दिशा रवि 21 साल की एक युवा है जिसे तुमने डराने का प्रयास किया था। कितना भद्दा प्रोपेगेंडा तुमने चलाया था। मतलब मैं नहीं भूला हूं, न्यूज 18 का मैंने एक कार्यक्रम का एक छोटा सा हिस्सा देखा था ट्विटर पर। यह बताया जा रहा था, गौर कीजिएगा इस बात पे, यह बताया जा रहा था कि दिशा रवि की बातचीत जो है वो हो रही है ग्रेटा थनबर्ग से, और ग्रेटा थनबर्ग से वो लगातार बता रही है कि ग्रेटा, मुझे ऐसा लगता है कि मुझ पे अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट लगाया जा सकता है, यूएपीए जो अमूमन आतंकवादियों पर लगाया जा सकता है, या मुझे अपने वकीलों से बात करनी चाहिए। और फिर उसने चैट्स भी डिलीट कर दिए। दिशा की इस हरकत पर जो दिल्ली पुलिस ने लीक की, दिशा की इस हरकत को उसके गुनाह के तौर पर जोड़ दिया गया था। यह बतला दिया गया था कि यह दिशा का गुनाह है। मैं आपको बतलाना चाहता हूं और फिर से दोहरा रहा हूं मैं, दिशा रवि को क्यों डर था? क्योंकि केरल से एक पत्रकार सिद्दीक कप्पन पहुंचता है हाथरस और उसे गिरफ्तार कर दिया जाता है। याद है कि नहीं तुम्हें? आतंकवाद की धाराओं के अंतर्गत और वही यूएपीए के अंतर्गत उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है। दिशा रवि के साथ कल एक और खुशखबरी आई, वरवर राव जो हैं वो रिहा हो गए छह महीने की बेल पर। वो वरवर राव जिनकी हालत बद से बदतर हो गई थी जेल के अंदर, वो बिस्तर में पेशाब कर रहे थे, उस वरवर राव को भी बेल मिल गई है छह महीने की। दिशा रवि इन तमाम चीजों को देख रही थी। दिशा रवि यह भी देख रही थी कि मैं तो 21 साल की हूं, सुधा भारद्वाज जो एक अमरीकी नागरिक थी, चाहती तो वो अमेरिका में बसी रह सकती थी, मगर वो भारत आई। भारत में जो समाज के दबे कुचले लोग हैं उनके लिए सुधा भारद्वाज ने संघर्ष किया। सुधा भारद्वाज आज भी जेल में है। डॉक्टर कफील खान को देशद्रोही बताकर जेल में डाल दिया गया और डॉक्टर कफील खान जब रिहा हुए तो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा कि अरे इन्होंने जो संदेश दिया वो तो हमें सब, हम सबको जोड़ता है, राष्ट्रीय एकता का प्रतीक है।
भारतीय जनता पार्टी का प्रचार तंत्र एक बार गलत हो सकता है, दो बार गलत हो सकता है, तीन बार गलत। मैं आपको ढेरों मिसालें देता रहा हूं अपने कार्यक्रम में, आप हर बार गलत हैं जब आप लोगों की आवाज दबाने का प्रयास करते हैं। हर बार गलत हैं आप, आप हर बार गलत हैं। आपको सिर्फ सहयोग मिलता है वो दो दो रुपए पर बिकने वाले आपके ट्रोल्स का, नंबर एक। आपको सिर्फ समर्थन मिलता है किसका? आपको समर्थन मिलता है उस गोदी मीडिया का जिसकी रीढ़ नहीं है, जो आपके सामने लौटते रहते हैं कीड़ों मकोड़ों की तरह। आपको सिर्फ उनका समर्थन मिलता है, आप सच के साथ नहीं है। और दुख की बात यह है कि आपके कई नेता आपातकाल को देख चुके हैं, उसके दंश को झेल चुके हैं। आज जो आप कर रहे हैं इस देश के युवा के साथ, इस देश के किसान के साथ, इस देश के अल्पसंख्यक के साथ, आपातकाल तो उसके सामने एक प्रेम कहानी लगती है, क्योंकि देश में तो आपातकाल भी नहीं है, एक काला समय भी नहीं चल रहा है, मगर आप लोगों ने उसे बद से बदतर बना दिया है। और इसी के चलते देश की साख को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। आप ये ना भूलें, आप देश की साख को जितना ज्यादा नुकसान पहुंचाएंगे, भारत को आर्थिक तौर पर, आध्यात्मिक तौर पर, सामरिक तौर पर, स्ट्रैटेजिकली इसका जबरदस्त नुकसान होने वाला है। जिन चेहरों का तुम इस्तेमाल करते हो अपनी बात रखने के लिए, चाहे वो सुभाष चंद्र बोस हों, स्वामी विवेकानंद हों, भगत सिंह हों, इन्हीं चेहरों का तुम इस्तेमाल करते हो ना बाकी सबको देशद्रोही बताने के लिए। अरे भगत सिंह तो एक वामपंथी थे, भगत सिंह तो क्रांति की बात करते थे, भगत सिंह तो अपनी आवाज को बुलंद करने की बात करते थे। सुभाष चंद्र बोस कम्युनल जहर के खिलाफ थे। उनकी आजाद हिंद फौज पर आप नजर डालिए, उस आजाद हिंद फौज में हिंदू, मुसलमान, सिख सब कंधे से कंधा मिलाकर आतताइयों का मुकाबला कर रहे थे। जिस स्वामी विवेकानंद की टीचिंग्स को, उनकी शिक्षा को तुम लोग जो हैं गलत ढंग से पेश करते हो, उस स्वामी विवेकानंद के मायने को तुम नहीं समझते हो। वो युवा शक्ति के प्रतीक थे, वो युवा शक्ति जो अपनी राय बगैर डरे जो है जिसका वो इजहार कर सकते थे, उसे व्यक्त कर सकते थे। आज की तारीख में इस तरह की हरकतें करके तुम स्वामी विवेकानंद की तौहीन कर रहे हो, भगत सिंह की तौहीन कर रहे हो, तुम हर उस चेहरे, हर उस प्रतीक की तौहीन कर रहे हो जिसे तुम अपना आदर्श मानते हो। तुम सुभाष चंद्र बोस की तौहीन कर रहे हो। हकीकत यह है।
आज ये तमाम बातें दिशा रवि को बेल मिल गई है, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर आपने यू टर्न नहीं लिया तो सियासी तौर पर तो देखिए आपको कोई बहुत अच्छे तरीके से याद नहीं रखा जाएगा। उसका नुकसान क्या होने वाला है? उसका नुकसान देश को होने वाला है, क्योंकि तुमने समाज के अंदर हर वर्ग को इतना दो फाड़ कर दिया है, परिवारों के अंदर खाइयां पैदा कर दी हैं, रिश्तेदारों में खाइयां पैदा कर दी हैं। आपको मैं बतलाना चाहूंगा, मुझे मेरे एक रिश्तेदार का फोन आता है, मेरे उस रिश्तेदार की एक बेटी भी है और वो हमें बताते हैं कि क्या आप मेरी बेटी को समझा सकते हैं क्योंकि ये भी बहुत क्रांतिकारी है। अब दिक्कत यह है कि हम लोग रहते हैं, हमारे अगले घर में इनके मामा जी भी रहते हैं और उनके मामा जी, उस लड़की के मामा जी मेरी बेटी को देशद्रोही बताते हैं, मेरी लड़की के ही मामा जी उन्हें बदनाम करते फिरते हैं। 2014 से पहले आपने यह सुना था? 2014 से पहले व्हाट्सएप पर आप इस तरह से अपने दोस्तों के साथ लड़ाई करते फिरते थे, इतनी दोस्तियां टूटी थीं राजनीतिक विचारधारा पर। और देखिए, अगर तो एक तरफ वाम है, एक तरफ दक्षिणपंथी विचारधारा है और उनमें लड़ाई हो रही है तो एक बात अलग है, मगर आप धर्म के आधार पर, एक काल्पनिक डर के आधार पर कि साहब अगर बीजेपी गई तो मुगलों का राज फिर से आ जाएगा, अगर उस आधार पर आप इस देश की जनता को डराना चाहते हैं, उस युवा को दबाना चाहते हैं, तो आपको इतिहास में कोई बहुत अच्छी जगह नहीं मिलने वाली है। अब भी चेत जाइए, अब भी सुधर जाइए। दिशा रवि को जो बेल मिली है वो इस बात का प्रमाण है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे में बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।